नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे न्यूजीलैंड के बारे में। जी हाँ साथियों, न्यूजीलैंड हालांकि कम इंटरेस्टेड होते हैं लोग, पता नहीं इंटरेस्टेड क्यों नहीं होते भाई। न्यूजीलैंड हालांकि वीज़ा कम देता होगा, आपको पता ही होगा न्यूजीलैंड की स्थिति क्या है। ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, सबसे ज़्यादा लोग इंटरेस्टेड रशिया या फिर कनाडा जाने के लिए होते हैं, और उसके बाद में आ जाता है सिंगापुर। ये ज़्यादातर कंट्रियाँ फेमस है। जी हाँ, जैसा कि मेरे पास आप लोगों की इंक्वायरी आती है तो पता लगता है। आज हम बात करेंगे न्यूजीलैंड के बारे में। दस लोगों के, जी हाँ साथियों, आफर लेटर भी आ गए और वीज़ा भी आ गए। मैं पूरी डिटेल से दिखाऊंगा। और खर्चे की बात करें तो भाई बिल्कुल बहुत कम पैसा लिया जा रहा है इन लोगों से। अगर आप भी बहुत सारे लोग होंगे जो आप न्यूजीलैंड के लिए अप्लाई करना चाहते होंगे, जी हाँ, मात्र मैं बता दूं कोई पैसा नहीं है। एक लाख बीस हजार रुपये टोटल खर्चा है, उसमें साठ हजार रुपये आपको यहाँ देने हैं, बाकी पैसा साठ हजार आपको वहां से सैलरी से दस दस हजार करके छः महीने में कटवाने हैं। तो यार कितनी अच्छी बात है। तो मैं एक आपको दिखा देता हूं पहले, फिर आगे हम और बात करते हैं। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करिए भाई, चैनल जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि हर रोज आपको विदेश से रिलेटेड नई नई अपडेट मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। ये देख सकते हैं साथियों, ये है आफर लेटर। जी हाँ, सब्जेक्ट ऊपर लिखा है, कॉन्टेक्ट है, कंस्ट्रक्शन कंपनी है ये कोई, उसका ये आफर लेटर आया है। जी हाँ, इसमें देख लीजिए कॉन्टेक्ट टाइम है दो साल का, पोस्ट एंड हेवी ड्राइवर की जॉब है, बेसिक सैलरी सत्रह सौ न्यूजीलैंड डॉलर है, प्रोवाइड सब कुछ, food, over time, insurance, accommodation, transportation, airline ticket, duty वगैरह सब कुछ इसमें लिखा हुआ है। ड्यूटी आठ घंटे की है, चौबीस महीने महीने के बाद आपको रिटर्न टिकट वगैरह सब कुछ मिल जाएगी। पूरा ये आफर लेटर है, बस इतना सा ही है। आपने इस आफर लेटर को देख लिया होगा। अब आप लगे हाथ वीज़ा भी देख लीजिए भाई, ये वीज़ा है सिंगापुर का। जी हाँ, इसमें देखिए बंदे का नाम आ गया, passport number, expiry date, insurance, सब कुछ, जनरल सिंगल एंट्री वगैरह, वीज़ा वगैरह सब कुछ आ गया इसमें। अब आपको ये देख के बताना है मुझे कि ये वीज़ा किस तरह से एडिट किया गया है। जी हाँ, आप ईमानदारी से देख के बताना। बाकी वीज़ा आपने देख लिया होगा भाई, ये वीज़ा है न्यूजीलैंड का। बंदे ने मुझे डॉक्यूमेंट भेजे थे, वो आफर लेटर भी साथ में सेंड किया और वीज़ा भी सेंड किया, फिर वॉइस भी सेंड करी। मेरे पास वॉइस भी है पूरी इनके साथ में, वॉइस तो आपको नहीं सुना सकता मैं ओपनली, बाकी इसमें पूरी वॉइस वगैरह सब कुछ इसमें देख के रखा है। जी हाँ, पूरी बातें समझ में आई तो बंदे ने बताया सर साठ हज़ार रुपये यहाँ देने हैं, दस हज़ार रुपये पहले एडवांस में दिए, फिर दस हज़ार रुपये ऑफर लेटर पे दिए, फिर पच्चीस हज़ार रुपये हमने और दिए। अभी बाकी के पैसे उन्होंने बोला कि आप कहीं डॉक्यूमेंट चेक करवा लो, उसके बाद जाते समय आप एक जगह ऑफिस में आएंगे, आपका सबका एक वीडियो बनाएंगे, उसके बाद आप पैसे दे दीजिएगा। जी हाँ, हालांकि बंदा बोल रहा था सर बारह तारीख की हमारी फ्लाइट है, तो भैया बारह तो निकल गई होंगी। तो उम्मीद है कि जैसे ये वीडियो आप देख रहे हैं, जिस भाई ने ये डॉक्यूमेंट मुझे भेजे हैं, अगर आप न्यूजीलैंड पहुंच गए हैं तो बिल्कुल आप वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं दूसरे लोगों को भी कि हाँ जी आपने वीडियो बनाया लेकिन हम न्यूजीलैंड पहुंच गए हैं, या फिर आप मुझे अपनी फ़ोटो भेज सकते हैं भाई व्हाट्सअप नंबर पे, ताकि हमें भी पता लगे कि आज तक कोई न्यूजीलैंड गया भी है क्या। भाई चार साल से ऑफलाइन ऑनलाइन बैठा हूँ, मुझे आज तक सोशल मीडिया के माध्यम से एक भी बंदा न्यूजीलैंड में पहुंचा हुआ नहीं मिला है। जी हाँ, अब आप सोच सकते हैं कि क्या स्थिति हो सकती है। ये बुक भी है इन जैसे लोगों से, इनके पैसे मेरे से बातचीत हुई, समझाया इनको, गए इनके पैसे जो दे दिए ना वो वापस नहीं आने वाले, ये 100% है। 20 लाख दे दोगे वो भी नहीं आएंगे, 20,000 दे दोगे वो भी नहीं आएंगे। आप समझ लीजिए इस बात को। ये वीज़ा भी दे दिया, आफर लेटर दे दिया, तो क्या बंदे ये पहुंच जाएंगे? और वो भी न्यूजीलैंड कंट्री में यार, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड सबसे कम वीज़ा, 0.0 वीज़ा अवेलेबल होते हैं इंडियन लोगों के लिए। वो भी लोग यहाँ से लोग एजुकेशन के पर्पज से जाते हैं, वो वहाँ पे ट्रांसफ़र करवा लेते हैं, वही भले ही। बाकी तो भाई मुझे तो आज तक कोई बंदा मिला नहीं न्यूजीलैंड पहुँचने वाला बंदा। तो देख लीजिए, बाकी आपकी सोच है, समझ है, इस बुक में भी ये सब बातें हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो बाकी जानकारी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में पूरी जानकारी दी गई है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ। जय हिंद।